जै जैगनात, मैं शिवानी चौकर वड़ते हैं अपने चैनल बॉंग के लिंक फूर्टेल्स में अब सब का स्वागत करती हूँ आज हम जानेंगे रथ्यात्रा के साथ नाम, वैसे तो रथ्यात्रा के नाम से विश्व प्रशिद है लेकिन उसका जो साथ और नाम है, जो की रथ्यात्रा के असली नाम है, सबसे पहला नाम है घोष यात्रा घोष यात्रा इसको इसलिए कहते हैं कि कुई जगनाजी का जो रथ है, उसका नाम है नंदी घोष, तो नंदी घोष तो इसका नाम पड़ा है घोष यात्रा तो सबसे पहला नाम है उसका घोष यत्रा और दूसरे में कहा जाता है इसको श्री गुंडिचा यत्रा रानी गुंडिचा को दिये गए अपने वादे को पूरा करने के लिए वो साल में 9 दिन तक यहां पर आते हैं इसलिए इसको श्री गुंडिचा यत्रा कहा जाता है सबसे पहला नाम श्री गुंडिचा यत्रा है और दूसरे में आता है घोष यत्रा तीसरे में आता है आडप मंडप यत्रा आडप मंडप भगवान जी को यहां पर सबसे पहले अभिशेक किया गया था और इस अभिशेक मंदप पर वो आते हैं इसलिए इसको आडप मंदप यात्रा कहा जाता है और चोथे में आतरा है जन्मवेदी यात्रा क्योंकि ये जगनाजी का जन्मवेदी है और यहां पर उनका सबसे पहले संस्तापन किया गया था और जग्य वगरा यहीं पर ही सबसे दाम तबावन खाजाता है और पतितों के उध्धार के लिए जगनाजी इस डाम से परीचिते जो भक्त जगनाजी को मंदिर में जाके द्रशन नहीं कर सकते साल वर उनको दर्शन देने के लिए अपने रत में निकलते हैं बहार तके उनके जो भक्त है जो उनको देख नही यात्रा क्योंकि यह जो नौ दिन की यात्रा होती है गुंडिचा मंदिर में जगरनाच जी प्रवेश करते हैं बामन के रूप में और निकलते हैं नरशिंग के रूप में और बीच में जो समय होता है उसमें वह बाकी आठ रूप धारन करते हैं तो इसलिए इसको कहा जाता ह दसावतार यात्रा और इसका सात्वा नाम है नवदिनात्मक यात्रा क्योंकि जगनाजी रथ्यात्रा से लेकर बाहुडा तक जो आना और जाना है और उसके बीच में जो समय है और नौ दिन का है इसलिए उसको नवदिनात्मक यात्रा कहा जाता है तो यह थी छोटी सी जानक कि जगनाजी के रथ्यत्रक और किस नामों से जाना जाता है तो आज के लिए इतना ही रहते हैं जय जगनाथ जय माकाली